अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है आप सभी के? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। तो जी मैं आज आप सभी के साथ एक नई सी रेसिपी के साथ वापस आ चुकी हूँ, जो कि है Maggie Manchurian. और आजकल ये बहुत ही ट्रेंड पर चल रही है डिश, तो मैंने भी सोचा कि क्यों ना हम इसे ट्राई करें। तो जी चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पे पहले एक बर्तन ले लिया है और अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ और नॉर्मल से हम Maggi noodles को बॉईल कर लेते हैं। तो जी पानी गर्म हो चुका है, अब मैं इसमें Maggie ऐड कर रही हूँ और अब हम इसे अच्छे से बॉईल कर लेते हैं। तो देखिए जी ये बॉईल हो चुकी है। अब हम इसे ड्रेन आउट कर लेते हैं इसका पानी और इसे एक बोल में निकाल लिया है मैंने। हाँ जी, अब इसे बोल में निकाल लेने के बाद अब हम इसमें ऐड करते हैं वेल चॉप्ड ऑनियन और फिर अब हम इसमें ऐड करते हैं वेल चॉप्ड कैरेट। आप चाहें तो कैप्सिकम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर मैंने सिर्फ दो ही वेजिटेबल्स का इस्तेमाल किया है। हाँ जी, अब वेजीज़ को अच्छे से ऐड कर लेने के बाद अब हम इसमें ऐड करते हैं हाफ टी स्पून सॉल्ट और अब हम इसमें ऐड करते हैं one four teaspoon turmeric powder. अब हमने ऐड करना है वन टीस्पून शेज़वान चटनी, one teaspoon green chilli sauce, one teaspoon red chilli sauce. Schezwan chutney आप चाहो तो स्किप भी कर सकते हो, ये ऑप्शनल है। मैंने इसे टेस्ट के लिए ऐड किया है। और अब हम इसमें Maggi मसाला ऐड कर लेते हैं। एक्चुअली मैंने ये डिश बाहर ट्राई की थी और उसके बाद से मैंने ठान लिया था कि मैंने भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करनी है, इसलिए मैं ये रेसिपी आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सबको ये रेसिपी बहुत अच्छी लगेगी और आप इसे ज़रूर ट्राई करोगे। हाँ जी, अब हमने इसमें ऐड करना है थोड़ा सा हरा धनिया। हरा धनिया ऐड करने के बाद अब हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। मैं इसे हाथ की मदद से मिक्स कर लूँगी क्योंकि स्पून से सही से मिक्स नहीं होता है। अगर आपका भी मन मिडनाइट स्नैकिंग करने का होता है और आपको समझ नहीं आता है, ऑप्शंस नहीं होते हैं कि क्या खाएं, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई दे सकते हो क्योंकि हम सभी के घर में Maggi तो अवेलेबल होती ही है। और रही बात वेजीज़ की, तो एक दो वेजीज़ भी अवेलेबल होते ही हैं। हाँ जी, अब मैंने इसमें one teaspoon cornflour powder add किया था और अब हम इसमें ऐड करते हैं वन टीस्पून विनेगर यानी कि सिरका, वन टीस्पून सोया सॉस। इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
मैंने बॉल्स बनाना शुरू कर लिया है। मैंने हाथ में थोड़ा सा ऑयल लगाया है और अब मैं इसे बॉल शेप देती हूँ। बॉल शेप देने के बाद में मैंने यहाँ पे पर्पस फ्लोर यानी कि मैदे को भिगो लिया था पानी में। अब हम उसी के मिक्सचर में इसे ऐड करते हैं। इसे अच्छे से डिप करने के बाद अब हम जो Maggie के सॉलिड क्रम्स हैं उसकी कोटिंग कर लेते हैं इस पर, और इसी तरह से हम सारे Maggie Manchurian को रेडी कर लेते हैं। देखिए जी, अच्छे से कोटिंग कर लेने के बाद यहाँ पे एक Maggie Manchurian रेडी हो चुका है और हम बाकी को भी इसी तरह रेडी कर लेते हैं। तो देखिए सारे Maggie Manchurian अच्छे से रेडी हो चुके हैं और मैंने वहाँ पर साइड में तेल को गर्म होने के लिए रख दिया था। ऑयल को ज़्यादा गर्म नहीं करना है। अब हमने इसमें ऐड करने हैं Maggie Manchurian और इसे हल्के लो फ्लेम पर फ्राई कर लेना है। जी मैं Maggie Manchurian ऐड करने लगी हूँ। manchurian को अच्छे से फ्राई कर लेने के बाद अब हम इसकी ग्रेवी रेडी कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे एक पैन लिया था और मैंने इसमें ऑयल को अच्छे से गर्म कर लिया है। अब हम इसमें वेल चॉप गार्लिक ऐड करते हैं, यानी कि लहसुन, और one tablespoon tomato ketchup add करते हैं। और अब हमने इसमें थोड़ी सी ऑनियन और ग्रीन कैप्सिकम ऐड करना है, यानी कि प्याज और शिमला मिर्च, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। साथ ही हमने इसमें ऐड करना है one teaspoon vinegar, one teaspoon soya sauce, one teaspoon green chilli sauce, one teaspoon red chilli sauce. और अब हमने कॉर्नफ्लोर को पानी में भिगो लिया था। अब हम वही पेस्ट को इसमें ऐड कर लेते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। हमने इसे एक से दो मिनट के लिए अच्छे से कुक कर लेना है। तो जी जैसे कि आप देख सकते हो ग्रेवी अच्छे से थिक हो चुकी है और ये रेडी हो चुकी है। अब हमने इसमें manchurian को ऐड कर लेना है और इसे ऐड करने के बाद अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
तो देखिए जी, Maggie Manchurian बनकर रेडी हो चुका है। अब हमने इसकी प्लेटिंग कर लेना है। तो देखिए इसकी प्लेटिंग हो चुकी है और यह बहुत ही लजीज लग रहा है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए। मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियोस को शेयर करिए, लाइक करिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफ़िज़।